जी मैं क्या ही सोचता था मैंने का पता नहीं कितना ही पढ़ते होंगे कैसे ही गोगोंगे उनके पास कितना कितनी ही बुद्धी होगी कि इतने अच्छे मांक्स इतना अच्छा रहा हैं क्या पा रहे हैं बट अब शायद मेरे भी किंदती शायद उनी में होते हैं मार्च 2020 में पढ़ाई स्टार्ट करी थे, और उसी समय लॉक्डाउन गग गया था, करोना का गज़े से, तो ये बात थी कि कॉलेज की क्यासे साथ गंडे पढ़ा करता था, मुझे नियुकता कि उससे जाधा पढ़ने की जरूरत है, अगर आप छे से साथ गंडे दिन के दे तो वो सफीशन्ट है, मेरे इस पर फोकस किया, और ती माइनस सिक्स्टी, आने प्रिगम से साथ दिन पर गगे, तब मैंने शिफ्ट ओवर किया प्रिगम से और प्रिगम से फोकस किया, इस ट्रिकी एच ताइम, थोड़ा सा ट्रिकी रहता है, उसमें निकाले का एक वो होत प्रिगम से जादा से जादा मॉप टिस्क सगाई है, फाइफ थाउजन तो शिक्स थाउजन कुशन आपको सॉल्फ करने चाहिए, बिफोर अट्चुलि अटेंटिक वोसन प्रिगम से विल्कम तो नायल अल्टिमेट, अभी हमारे साथ सम्यक जैन सर है, जो कि सेवन तरैं क सब्सक्राइब करें के साथ यूप से बातचीत करते हैं कि क्या इसकी रही, बुक लिस्ट, सब कुछ में बात करेंगे, तो आप सब लोग भी नया है, चैनल को सब्सक्राइब करें और आज तक बने रहे हैं, सबसे पहले सर आपको बहुत बहुत कंग्रचुलेशन, थैंक इतने इच्छे मांक साजएएंगे, इतना अच्छा राइंक आजाएगा, यह था कि कहीं दोसो डाइसो के बीच में शायद आ जाएं तो बहुत खुश किस्मती होगी, लेकिन जब देखा कि सेवेंध राइंक काया है, तो मत्याब इट वाज अन बिगीवेबल, सर अपना अपना जो ग्राजुएशन है, वो डी उ से किया है, ब इंग्लिश ओनर्स में, उसके बाद मैं दो हजार अठार में आई एमसी गया, दोजार अठार से उननेस में मैंने वापी पीजी डिप्लोमा गिया, इंग्लिश जनलिजम में, और उसके बाद मैंने दो उननेस से तक जो एनियू में, मास्टर्स किया, में इन पॉलिटिक्स बिश्याज़जेशन इन इंटरनाशनल स्टूडिज स्कूल इंटरनाशनल स्टूडिस के अंडर का एक ओरस, इससे पहले सरा आप टॉपर के बारे में क्या सोचते थे, जी मैं क्या ही सोचता था था, मैंने का पता कितना ही पढ़ते होंगे, कैसे ही गोगोंगे, उनके पास कितनी ही बुद्धी होगी, कि इतने अच्छे मार्च, इतना अच्छा रहां कि आप आ रहे हैं, बट अब शायद मेरे भी गिंती शायद उनी में होती है, अब अपना टाइम टेबल वगरा सोड़ा बताएंगे, क तो समय बहुत में रहा था, गाइफ में, तो मैंने जो अपना जाधातर समय है, यूपेस्ट के गही दिया है, और उसके बाद का बचा हुआ समय मैंने अपनी एक्स्टा करी को एक्टिविटीज वगरा में डिवोट किया, तो मैं गरीबन दिन के 6-7 गंटे पड़ा करता थ तो मैंने स्टाटिंग से ही पाय गाये मेंज पर फोकस किया और जब T-60 माने प्रिविटीम से साथ दिन पर गए तब मैंने haft शिंग ओड़िया की आपने प्रिविल नहीं हो अगर आपने प्रियम से इंट्रिवन गये और तक तो भी अगली बार आपकर प्रिविक निजिक् तो मेरे हिसाब से तो मैं यही कह सकता हूँ कि आप जादा से ज्यादा मौक टेस्ट सगाई है 5000 तो 6000 कोईशन आपको सॉल्फ करने चाहिए बिफोर अक्चुली अटेंटिंग दोस 100 कोईशन अफ प्रिगम्स आप एक कम से कम एक मौक टेस्स पूरी अगाई है यह बहुत जरूरी है उसमें sectional टेस्ट साहिए और बाट मस्त्स पहुंगे वह सारे गाने जरूरी है constant evaluation बहुत जरूरी है consistency बहुत जरूरी है आपको minimum number of attempts गाने ही होंगे आप 85 to 90 से कम questions अटेंब नहीं कर सकते आपको risk लेना होगा अगर आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, आपने सब कुछ पड़ा है, तो भी UPSC इतना अन्प्रेडिक्टिबल है, कि उन सौ में से जादा से जादा आपको 40-45 कुछिन आते होंगे, मुझे नहीं गखता कि किसी सीरिस कंडिडेट ने वो 45 से जादा कुछिन पी फोर ह कि मेंस की आंसर राइटिंग के बारे में कुछ बता ही है, जी मेंस की आंसर राइटिंग अगें इस वेरी इंपोर्टेंट एंड इस वेरी इंपोर्टेंट कि आप उसको प्रिगम से पहगे ही स्टार्ट कर दें, मैं ऐसा करता था कि मैंने यगभग प्रिगम से पहगे पह पर फोकस था आपको यह देखना है कि आप कम से कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा बाते कैसे कर सकते हैं यूज ऑफ डाइग्राम्स इस वरी इंपॉर्टेंट प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करती है स्पीड आपको मेंटें करनी और वो सब यह सब तभी आएगा जब आ पर बार प्रैक्टिस करेंगे तब यह आपका यह मसल्मे मेरी बन जाएगी उसी तरीके से आप कर सकते हैं तो सर अप्सणल आपका क्या था सब्सक्राइब करना चाहिए जी मेरा ऑप्शनल पी एसायर था पॉलिटिकर साइंस इंट इंटरनाशनल रिशन वही जिसमें मैंन सब्सक्राइब करेंगे तो यही रिकमेंड करूंगा अगर आपको यह सब्सक्राइब कर रहे हैं जो कि आपकी स्टडीज आपके अजुकिशनी बैक्राउंट से रिए नहीं है देन मुझे अगता है कि आपको थोड़ा सा एफट जाला लागना पड़ता है सो देन इट बे इसाम दो दॉप संटि आपको यह रिए प्याइब कर शक्राइब कर सकते हैं कि कॉन सस्टार आपके लिए बैस टेयरी आपने का अपना तो यह रिए लोगो तो यहिं देट अजे जारी आपनवान्न नहीं है कि यह रिए यह रिए करेंगे तो इंटर्यू को जायेगा वो पोरी तैयारी के दराहन ही यह परसन अगरटी अगरटी तेस्ट करते हैं. तो मुझे गढ़ता है कि अगर थोड़ा कोशिश थोड़ा थोड़ा आप तभी से इंट्रवी के तैयारी शुरू कर सकते हैं. आप मेरे दो थीन होबीस को मुझे अपने दाफ में रहेंगे वो यह यह होंगे और इन इन इंडर्मेडियर पीरिद अफर यह मेंस और बिफोर मेंस रिजर्ट कमस आओ यह ब्रश अप यह होबीस हम सब की कुछ ना कुछ होबीस होती हैं और अपनी पसनागेटी के वेरिस्ट को एक बार जौट डाउन करें कि मेरे पसनागेटी की यह यह पॉइंट से यह रहे से कुछन आ सकते एक स्प्रेड की कई विस्ट परना है उनके आंसर मेंटी के प्रेड करें I think that is a good strategy. Sir, what are your hobbies? I took two hobbies. So, I like reading political non-fiction books, I like watching movies and web series and I also like going for walks. Sir, what do you think you will get IS, then what else you will get, sir? 7th rank, you can also get something. My first preference was IS, and I think that I should get my first preference to get the first preference. So, I am hopeful for IS. Thank you sir. Thank you.